Hello friends, welcome back to my channel. और आज जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ वो है Preposition के कुछ ऐसे Preposition लेकर आई हूँ जो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, जिनमें गलतियाँ होने की संभावना ज़्यादा रहती है। देखिए, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, अगर उसमें इंग्लिश सब्जेक्ट है ना तो Preposition से एक क्वेश्चन आना ही आना होता है। ये कम हंड्रेड परसेंट मतलब सत्य बात है। पिछली अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती थी, उसका पेपर आप लोगों ने ऑब्वियसली देख ही लिया होगा, तो उसमें भी एक क्वेश्चन आया था Preposition का, और अगली में भी आएगा, इसकी गारंटी मैं दे रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऐसी सिंपल Preposition जो है आपके टू है, ऑफ है, इन है, एट है वगैरह, तो उसके लिए एक मैं अलग से वीडियो अपलोड करूँगी सारे Preposition के। यहाँ आज जो मैं स्पेशल वीडियो लेकर आई हूँ वो है ऐसे Preposition जिनमें गलती होने की संभावना बहुत होती है, अच्छों अच्छों से गलती हो जाती है, कन्फ्यूज़न ज़्यादा क्रिएट होती है। तो उन सारे Preposition को मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाली हूँ यहाँ पे। पर वीडियो मतलब टीचिंग स्टार्ट करने के पहले मैं यहाँ पे एक पांच क्वेश्चंस लेकर आई हूँ, पांच फिल इन the blanks हैं जो आपको फिल करने हैं। ये आपके प्रैक्टिस के लिए, मैं चाहूँ तो आपको पूरा वीडियो दिखा पढ़ाने के बाद और लास्ट में ये क्वेश्चंस दे सकती हूँ, तो आप बहुत ही ईजिली कर लेंगे। या मैंने इसे स्टार्टिंग में रख दिया है, तो स्टार्टिंग में इसलिए रखा है कि पहले एक बार आप अपनी प्रैक्टिस कर लीजिए, ये आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी कि आपको बनता कहाँ कितना है, कितना नहीं बनता है। तो अगर आपसे सारे बन जाते हैं तो that's really good, और अगर आपसे गलतियाँ हो रही हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपसे गलतियाँ कहाँ हो रही हैं, कैसे प्रीपोजिशंस के यूज़ करने में गलती हो रही है। तो आप, हमें अगर पहले पता होता है ना कि हमारा वीक पॉइंट ये है, तो हम उसे ज़्यादा मन लगा के पढ़ते हैं और फिर उसे कभी नहीं भूलते। पहले गलती करते हैं फिर सीखते हैं, तो फिर वो चीज़ हमें नहीं भूलती है। तो इसलिए इसे मैंने पहले रखा हुआ है। बाकी पढ़ाने के बाद तो ऑब्वियसली आप आंसर दे ही देंगे तुरंत, वो भी वीडियो में पूरा पढ़ाया और फिर उसी वीडियो में ये क्वेश्चंस पूछे तो बन ही जाएगा, ये तो कॉमन सी बात है। तो इसीलिए मैंने ये थोड़ा उल्टा सिस्टम किया है, जो एक्चुअली आपकी प्रिपरेशन के हिसाब से बहुत अच्छा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं क्वेश्चन। तो पहला हमारा क्वेश्चन है don't compare him blank me. मैं बता दूं ये पांचों में आपको Preposition फिल करने हैं, सुटेबल Preposition. एग्जाम में भी ऐसे ही क्वेश्चन आया था कि एक सेंटेंस दिया था और सुटेबल Preposition फिल करना था। Don't compare him blank me. तो आपने सोच लिया होगा आंसर, सोचे रहिए, मन में ही रखिएगा उसे। फिर नेक्स्ट है आपका blank you and me there is no secret. Blank you and me there is no secret. सोच लिया? ओके, नेक्स्ट चलते हैं। तो ये आपका है blank a trophy he received cash prize. Blank a trophy he received cash prize, ये भी सोच लिया। तो नेक्स्ट है आपका it is broken blank Sona. Sona एक लड़की का नाम है, ठीक है। It is broken blank Sona.
नेक्स्ट है आपका लास्ट है the boys quarrelled blank themselves, the boys quarrelled blank themselves. तो I just hope कि आपने पांचों के आंसर्स दिमाग में सोच लिए होंगे, मन में सोच लिए होंगे। अब मैं इनके आपको सही आंसर बताने जा रही हूँ, तो आप एनालाइज कर लीजिएगा कि कितने आपके सही हुए हैं और कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। देखिए व्यूज़ आते हैं 200, 300, 500, कमेंट आता है एक या दो, तो समझ में नहीं आता कि मतलब आपसे क्या एक भी नहीं बने, ऐसा तो मैं मान नहीं सकती। और ठीक है ना, अगर नहीं बना तो आप बिल्कुल कमेंट करिए, तो मैं आपको फिर वो टॉपिक क्लियर करूँगी आपका, तो कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। चलिए मैं इसका आंसर बता देती हूँ और फिर मैं सारा आपको एक्सप्लेन करूँगी। तो पहले है don't compare him, यहाँ पे होगा with, don't compare him with me, ठीक है। तो मुझे पूरी उम्मीद है ये सही होगा सबका। फिर नेक्स्ट है आपका second number, blank you and me there is no secret, तो ये होगा बिटवीन, बिटवीन। राइटिंग इस पर लिखते ही नहीं बनता, <laughs> एक्चुअली नहीं अच्छी आ रही है, तो don't mind for that. Next है आपका third number, blank a trophy he received cash prize, तो यहाँ पे होगा बिसाइड्स, बिसाइड्स ई एस, एस भी लगेगा। देखिए एक Preposition होता है बिसाइड सिर्फ ई तक, एक होता है बिसाइड्स। बहुत कंफ्यूजन इसमें होती है कि कहाँ बिसाइड्स लगेगा कहाँ बिसाइड लगेगा, तो यही सब मैं आगे इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और लाइक की बटन अभी आप प्रेस कर दीजिए देखने से पहले ही, ठीक है, क्योंकि फिर देखने के बाद आप पूरा मगन होकर पढ़ेंगे, पूरा कंसंट्रेट होकर करके पढ़ेंगे। और मैं कहूँगी भी कि कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए ताकि वीडियो देखते ही आपको सब कुछ याद हो जाए। और वीडियो देखने के बाद तो सीधे बैक का बटन भूल जाएंगे आपके, लाइक भी करना था, सो <laughs> अभी लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट है आपका it is broken, ये होगा by, it is broken by Sona, okay. Last है आपका the boys quarrel among, okay, A M O N G. तो ये मैंने आपको सारे आंसर्स बता दिए, आप कमेंट करके तुरंत फटाफट बता दीजिए कितने आपके सही हुए हैं। और अब मैं आपको इनके डिटेल्स बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले चूँकि ये मेरा Preposition का पहला वीडियो है तो मैं थोड़ा सा बता दूँ कि Preposition होते क्या हैं। तो Preposition ऐसे वर्ड्स होते हैं, ऐसे छोटे-छोटे शब्द होते हैं जो एक रिलेशन बताते हैं, ठीक है, संबंध बताते हैं कि किसी भी चीज़ का, चाहे वो नाउन हो, मतलब जो सेंटेंस में यूज़ हुई कोई भी चीज़ हो, नाउन हो, प्रोनाउन हो, उसका वाक्य के जो बाकी शब्द हैं उनसे क्या संबंध है। जैसे यह राम की पेन है, तो पेन का संबंध राम से क्या है कि वो राम की है, है ना। तो यहाँ पे की वर्ड आ गया, जो का वर्ड आ गया की का के, वो क्या है, एक प्रकार का Preposition है। मैं हिंदी से समझा रही हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इंग्लिश है। हिंदी से मैं इसलिए समझा रही हूँ कि मैं बहुत सरल शब्दों में समझाने की का प्रयास कर रही हूँ आपको। बाकी इंग्लिश से भी यहाँ पे लिख रखा है कि preposition shows the relation which one things bears with another, या फिर इसका सिंपल डेफिनेशन आप कह सकते हैं कि preposition shows the relation of noun and pronoun with the other word of the sentence. ये इसकी Preposition बेसिकली होती है। पर मैं इसे एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे वहाँ पे आपको डेफिनेशन नहीं लिखनी है, आपको समझे रहना है कुल मिला के। टाइप्स की बात कर दें, पहला वीडियो है Preposition का, तो एक बार टाइप डिस्कस कर लेते हैं। इसमें ज़्यादा मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, बस आप देखते चलिए। Preposition ऑफ टाइम जैसे in, on, to, at, by, before, after, ये सब कुछ है। Preposition of place, preposition of direction, preposition of relation. यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि आगे एक्सप्लेन करना है और बहुत अच्छे से करना है, जो आपको मतलब समझ में आ जाए और लाइफ टाइम कभी गलती ना हो, स्पेशली कंफ्यूज करने वाले Preposition में। Preposition of condition, preposition of cause, ये तो कई तरह के प्रीपोजिशंस होते हैं। हमें वर्क करना है क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे, जैसे मैंने ऊपर क्वेश्चन दिए थे वैसे ही क्वेश्चन आएंगे, इसलिए इस इन सब चीज़ों पे थ्योरेटिकल पे आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना, आपको प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस के लिए आपको किसका यूज़ कहाँ होता है वो जानना है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है ना तो पहले सबसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आपको जिसके अपडेट्स जो है आपको मिलती रहें। तो यहाँ पे देखते हैं विद एंड बाय, कहाँ पे विद का यूज़ होगा, कहाँ पे बाय का यूज़ होगा, ये एक थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होता है। यहाँ मैंने कोई डेफिनेशन लिख नहीं रखी क्योंकि मैंने रिटर्न पे ज़्यादा वर्क नहीं किया है, मैंने आपको समझाने पे ज़्यादा फोकस किया है। तो देखिए, पहले मैं आपको ऐसे इस तरह से समझा दूँ कि जहाँ पर भी कोई भी काम किसी सजीव लिविंग के द्वारा होगा, यानी कि कोई भी लिविंग पर्सन, जैसे कोई की जानवर है, चिड़िया पक्षी है या कोई ह्यूमन है, वो काम कर रहे हैं तो वहाँ पे बाय यूज़ होगा। और जहाँ पे कोई टूल का यूज़ हो रहा है, कोई इंस्ट्रूमेंट का यूज़ हो रहा है, निर्जीव चीज़ों का यूज़ हो रहा है, वहाँ पे विद लगेगा। ठीक है, तो ये आपका लिविंग में आता है और ये आपका नॉन लिविंग के लिए यूज़ होगा। ठीक है, सजीव के लिए बाय, निर्जीव के लिए विद। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, तो एक्सेप्शंस क्या है, अपवाद भी हैं, तो वो आगे चल के हम देखते हैं। पहले एग्जाम्पल्स इसके देख लें। यहाँ पे देखिए, Riya writes with gel pen, Riya gel pen से लिखती है। तो जेल पेन क्या है, जेल पेन एक इसका टूल है जिससे वो लिख रही है, तो इसके साथ क्या लगा हुआ है, विद। ठीक है, जेल पेन। और इसी तरह जगह दूसरा देखते हैं, तो यहाँ पे he is beaten by mom. ठीक है, वो किसके द्वारा मारा गया है, उसकी पिटाई किसने की है, मॉम ने की है। तो मॉम ऑब्वियसली एक लिविंग है, तो यहाँ पे उनके साथ बाय लगा हुआ है, विद नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे ये भी हो सकता था he is beaten with stick, यहाँ पे बाय मॉम की जगह विद स्टिक भी हो सकता था। ठीक है, विद स्टिक, इस पे लिखते ही नहीं बनता। ठीक है, अगर बाय मॉम यहाँ पे नहीं होता तो he is beaten with stick.
समझ रहे हैं ना आप, मतलब स्टिक के साथ विद लग जाएगा। मॉम है तो बाय लग जाएगा, मॉम की जगह कोई भी लिविंग पर्सन होगा, किसी भी पर्सन का नाम होता है तो यहाँ पे बाय लगेगा। तो डिफरेंस आप समझ रहे हैं। अगला एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, he is beaten with stick यहाँ पे लिखा है ऑलरेडी, ठीक है। अब कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे ज़्यादा क्लियर होगा। I will go there by car. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कार तो निर्जीव है, मैंने कहा था ना ऊपर कुछ अपवाद है, कार तो निर्जीव है लेकिन बाय लगा हुआ है, लेकिन ये बिल्कुल सही है, गलत नहीं है ये, ठीक है। क्यों है? क्योंकि जब भी कोई व्हीकल होती है, गाड़ी होती है, जैसे ट्रेन है, कार है, बस है, इन सब के साथ आप इससे ट्रेवल कर रहे हैं तो आप बाय उसके साथ लगाएंगे। मैंने कहा था इसीलिए कि इसको पूरा देखिएगा वीडियो को, ताकि आपसे गलती ना हो, क्योंकि सिर्फ अगर आपने इतना समझ लिया, जनरली बुक्स में ना इतना ही दिया होता है कि निर्जीव के लिए विद और सजीव के लिए बाय, तो इतना ही दिया होता है, इतना ही समझ के आप जाएंगे और फिर इस तरह सा क्वेश्चन आ गया कार वाला तो बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इन सब के साथ बाय लगेगा। लेकिन अब यहाँ पे देखिए नीचे my new car, तो इसके साथ तो बाय भी नहीं लगा, इसके साथ इन लगा हुआ है। तो मतलब Preposition सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला टॉपिक होता है और क्वेश्चन इससे ज़रूर आता है, तो इसको बहुत अच्छे से क्लियरली समझना है। इसके मैं बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर दूंगी जितना भी पॉसिबल हो पाएंगे और जितने ईजी वे में आपको समझा पाऊंगी ज़रूर समझाऊंगी, सारे वीडियोस ज़रूर देखिएगा, ठीक है, काम आएगा। तो देखिए I will go, अब यहाँ पे क्यों यहाँ पे इन यूज़ हुआ है तो इसको एक्सप्लेन करती हूँ। यहाँ पे दिया है I will go there by car, मैं वहाँ कार से जाऊँगी, ठीक है, कार से जाऊँगी। अब वो कार किसकी है ये कुछ भी क्लियर नहीं है कि वो कोई कैब है या कोई रिलेशन रिलेटिव की कार है या मेरी खुद की कार है, किराए की कार है, कुछ भी डिफाइंड नहीं है, ठीक है। I will go there in my new car, मैं अपनी न्यू, यहाँ पे अब कार जो है वो डिफाइंड है, भले ही यहाँ कार का नाम नहीं दिया है लेकिन कार डिफाइंड है कि ये कार किसकी है, निश्चित रूप से ऑफकोर्स मेरी है, मैं अपनी कार से जाऊँगी, ठीक है। इसलिए यहाँ पे इन लगेगा कि मैं अपनी नई कार में जाऊँगी, आ रहा है समझ में, इसलिए यहाँ पे इन लगा हुआ है। तो यही छोटी-छोटी बातों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। यहाँ पे आप देखिए बाई का और यूज़ ही दिया हुआ है, I will reach by seven o'clock, जब पॉइंट ऑफ टाइम दिया हो, एकदम एग्जैक्ट समय दिया हो, जैसे यहाँ पे सेवन ओ क्लॉक, अब सात बजे मतलब सात बजे, तो मैं वहाँ सात बजे पहुँचूँगी, तो वहाँ पे क्या यूज़ होगा, बाई यूज़ होगा, समय के लिए वहाँ पे बाई यूज़ हो जाएगा, ठीक है। पॉइंट ऑफ टाइम दिया होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कि एक घंटे में दो घंटे में, एकदम एग्जैक्ट टाइम दिया होना चाहिए, आठ बजे, सात बजे, नौ बजे, साढ़े बारह बजे फिक्स दिया होना चाहिए, तो वहाँ पे बाय लगेगा, ठीक है, उसके पहले। तो I just hope कि कुछ तो क्लियर हो गया होगा। अब देख लेते हैं एक बार क्वेश्चन ऊपर ऐसा आया था विद बाय का, तो यहाँ था don't compare him with me, मुझसे कंपेयर मत करो, ठीक है, मेरे साथ कंपेयर मत करो, यहाँ पे था। तो यानी मेरे साथ कंपैरिजन किसका हो रहा है, हिम मतलब एक ही, अ, किसका हो रहा है? सजीव इंसान का हो रहा है और मेरे साथ हो रहा है, मैं भी सजीव हूँ। तो यहाँ पे अब आप कंफ्यूज हो गए होंगे, वही मैं कह रही हूँ कि कुछ अपवाद हैं। तो यहाँ पे सजीव का हो रहा है कंपैरिजन, संजीव के सजीव के साथ हो रहा है। तो अब यहाँ पे जहाँ पे कंपेयर वर्ड आ जाए वहाँ पे भी विद होता है, अगर दो लोगों के बीच, दो व्यक्तियों के बीच में कंपैरिजन हो रहा है तो, ठीक है। मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत सारे अपवाद भी हैं और बहुत सारी क्लियर चीज़ें भी हैं। बहुत अच्छी लैंग्वेज है, पढ़ाने में बहुत मज़ा आता है, पढ़ने में भी। बस ये कि थोड़ा सा अभी एग्ज़ाम जल्दी है तो मैं बहुत ज़्यादा भाग नहीं रही हूँ, जितना ज़्यादा हो सकता है कि मैं शॉर्ट में ही आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, लेकिन जितना आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है ना उतना एक्सप्लेन आपको करते जा रही हूँ। तो नेक्स्ट देख लीजिए जो कंफ्यूज करने वाली, बाकी मैं एक Preposition का ना प्रॉपर वीडियो बना के सारे Preposition उसमें कवर के डिटेल से डाल दूँगी, तो उसको भी आप देख लीजिएगा। ये तो बस कंफ्यूज करने वालों के बीच में क्या डिफरेंसेस है, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं बिटवीन और अमंग, ये ऊपर आया हुआ था आपके फिल इन the blanks में, तो इसमें भी देखिए, इसमें भी होती है कन्फ्यूजन्स। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए जब दो लोगों के बीच में, बिटवीन मतलब आपको पता है बीच की बात है, बीच में है, और अमंग मतलब भी वही चीज़ होता है, लेकिन जब दो लोगों के बीच की बात हो तो वहाँ बिटवीन यूज़ करते हैं। कई सारे, दो से अधिक, चाहे वो तीन हो, चार हो, पाँच हो, जितने भी हों, ठीक है, दो से अधिक की बात हो यानी एक ग्रुप की बात हो रही है तो वहाँ पे अमंग यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल से ही नहीं समझेंगे, देखते हैं। जैसे distribute these chocolates between Ram and Shyam, ठीक है, ये चॉकलेट जो है राम और श्याम के बीच में बांट दो, यानी राम और श्याम दोनों को दे दो, ठीक है। दूसरी तरफ distribute these chocolates between two girls, यहाँ पे नाम नहीं लिखा है लेकिन ये तो लिखा है कि दो लड़कियों के बीच में ही बांटना है, तो यहाँ पे बिटवीन ही यूज़ हुआ है। इसी तरह से distribute these chocolates among all students, ये चॉकलेट सारे छात्रों में बांट दो। अब सारे छात्रों में बांटने की बात हो रही है तो अमंग यूज़ हो गया यहाँ पे, बिटवीन यूज़ नहीं होगा। इसी तरह से नेक्स्ट हम देखते हैं तो distribute these chocolates among children, यहाँ पे ऑल वर्ड यूज़ नहीं हुआ है पर चिल्ड्रन है तो ऑब्वियसली ये प्लूरल है, बहुत सारे बच्चों की बात है, तो इन बच्चों में चॉकलेट बांट दो, तो यहाँ पे भी अमंग यूज़ हुआ है। अब देखिए ये तो बांटने की ही सारे एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन एग्जाम में ऐसा नहीं आया तो क्या ऐसा एग्जाम्पल आ गया जैसे लास्ट में रख रखा है, तो इसको समझ लीजिए। Something is going wrong between Reema and Priya, Reema and Priya के बीच में कुछ तो गड़बड़ चल रही है, ठीक है। Who is Reema, who is Priya, I don't know, तो ये बस जस्ट ऐसे एग्जाम्पल के लिए लिख दिया है। सो, कुछ तो उनके बीच में गड़बड़ चल रही है, तो यहाँ पे दो लोगों के बीच की बात है तो बिटवीन है। हमारे क्वेश्चंस में भी एक था इससे related question, yes this one, between you and me there is no secret, तुम्हारे और मेरे बीच में कोई सीक्रेट नहीं है, कोई राज नहीं है, ओके।
तो अब आपको I think between और अमंग क्लियर हो गया होगा कि कहाँ यूज़ करना है, ठीक है। तो जहाँ पे दो चीज़ें हों, बिटवीन दो से अधिक ग्रुप्स के बीच की बात हो तो अमंग। अब नेक्स्ट जो ऊपर मैंने बताया था कि दो बिसाइड्स होते हैं, तो यहाँ पे एक बिसाइड्स और बिसाइड, इसमें तो मतलब हद, हद से ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है। क्यों? अगर आपने सिर्फ रट के गए हैं कि बिसाइड यूज़ करना है यहाँ यहाँ यहाँ, तो कन्फ्यूज़न हो जाएगी, क्योंकि बस एस का फ़र्क है, एक एस इसमें लगा है जो कि इसमें नहीं लगा है, that's it. लेकिन इतना ही डिफरेंस नहीं है, इनकी मीनिंग भी बदल जाती है, अलग है। तो समझते हैं इसको हम क्लियरली। देखो बिसाइड का मतलब पहले समझते हैं कि बिसाइड का मतलब क्या होता है कि ज़रली बगल में, ठीक है, बी साइड बगल में होना, ऐसा इसको मैं आपको समझाने के लिए, याद रखने के लिए समझा रही हूँ। इसका मतलब ये नहीं होता है कि बगल में होना, मतलब कि बगल में आप कोई कोई चीज़ चीज़ जस्ट नेक्स्ट टू you, ठीक है, इंग्लिश में मैं ज़्यादा बेटर एक्सप्लेन कर सकती हूँ। तो नेक्स्ट टू you जो आपकी रहेगी वही आपकी बिसाइड है, ठीक है। तो पहले बिसाइड का हम एग्जाम्पल देखते हैं। She sat beside me during lunch, ठीक है, लंच के दौरान वह मेरे बगल में बैठी थी, ठीक है, बगल में बैठी थी, तो यहाँ बिसाइड बगल में बैठी थी, तो बिसाइड एस नहीं लगाएंगे, एस लगा देंगे गलत हो जाएगा, गलती से भी एस लग गया तो पूरा ये रॉन्ग आपका हो जाएगा, मतलब आ, एक के आधे नंबर भी नहीं मिलने वाले। खैर अब तो एम आर में होना है वैसे भी, ये तो सही है तो गलत, लेकिन वही चीज़ें हैं कि दोनों अगर आपके ऑप्शन में बिसाइड्स भी रहा बिसाइड भी रहा, तब आप क्या करेंगे, कंफ्यूजन हो जाएगी। नेक्स्ट है आपका the pole beside the Rahul house was falling down, ठीक है, राहुल के घर के बगल में जो पोल यानी खंबा था जो बिजली का होता है वो गिर रहा था, ठीक है, तो ऑब्वियसली राहुल के घर के बगल में जो खंबा होगा वो गिर रहा था, इसलिए बिसाइड लगेगा, बगल की बात हो रही है। Now there is no one here besides me, अब यहाँ पे इसका मतलब आप क्या समझेंगे कि मेरे बगल में कोई नहीं है, ऐसा ये ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए एस लगा हुआ है, यानी कि मुझे छोड़कर मेरे अलावा यहाँ पर कोई नहीं है, मतलब आपको डिफरेंस समझ में आ रहा है, यहाँ पे बगल की बात नहीं हो रही, छोड़कर उसे मतलब उसके अलावा और कोई नहीं है, ठीक है, मेरे अतिरिक्त, ये आप समझ लीजिए, मेरे अतिरिक्त यहाँ पे कुछ नहीं है। हिंदी से I don't know क्या कहेंगे इसको। तो नेक्स्ट है आपका I want to teach other subjects besides English and Sanskrit, यानी इंग्लिश संस्कृत छोड़कर मैं दूसरे सब्जेक्ट्स पढ़ाना चाहती हूँ। ऐसा कुछ नहीं है, मुझे <laughs> इंग्लिश भी पढ़ाना मुझे अच्छा लगता है, संस्कृत भी, तीनों ही लैंग्वेज मुझे पसंद है। तो यहाँ पे आपने देखा कि मैंने आपको बिसाइड्स और बिसाइड में कितना इजी लैंग्वेज, मतलब मुझे लगता है कि मैंने इजी तरीके से समझाया जितना मैं एक्सप्लेन कर सकती थी, और भी बेटर तरीके से एक्सप्लेन करती, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। जैसा क्लास में पढ़ाती हूँ अगर उस तरीके से पढ़ाने लगी तो बेसिकली आपका नॉलेज तो पक्का हो जाएगा, लेकिन अभी क्योंकि आपके पास टाइम कम है तो मैं आपका टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करूँगी। अगर आपको इसमें से कुछ नहीं समझ में आना तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, तो मैं आपको उस टॉपिक का डिटेल्ड वीडियो अपलोड कर दूँगी जल्दी से जल्दी। आप मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए इस चैनल को, ताकि आपको इसका जो नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट वीडियो है वो मिले। इंग्लिश के जितने भी टॉपिक्स हैं वन बाय वन सिलेबस के अकॉर्डिंग अब मैं सारे वीडियो ही इसमें चैनल पे अपलोड कर दूँगी, ठीक है। I just hope कि क्लियर हो गया होगा। अब ये जो पांचों क्वेश्चन है वो आप बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। और all the best for exams. Preposition का क्वेश्चन ना गलत करके मत आइएगा। अगला वीडियो Preposition का मैं अपलोड कर दूंगी बहुत जल्दी। So keep studying, thank you. Comment करके ज़रूर बताइएगा कैसा।